हेलो दोस्तों मैं अशोक आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल ट्रांस्पोर्ट अड़ा पर तो दोस्तों कैसे है आप दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं होंडा एचनेस CB350 बाइक की हांजी दोस्तों होंडा एचनेस CB350 बाइक भारत में लौंच हो गई है इसकी सुरवाती कीमत के अगर बात की जाए दोस्तों तो 1,85,000 रुपए रखी गई है जो कि इसका एक शोरूम प्राइस है तो इस बाइक में आपको क्या फीचर मिलेंगे क्या स्पैसिफिकेशन होगा इसकी इंजन कैसा होगा दोस्तों कितनी पावर देता है पूरा रिव्यू आज हम इस बाइक का करने वाले है उमीद करता हूँ या वीडियो आपको पसंद आएगी तो दोस्तों भारत में नए सेग्मेंट में एंट्री करते हुए होंडा मोटर साइकल एंड स्कूटर ने अपनी क्रूजर बाइक एचनेस CB350 को लौँच कर दिया है एचनेस CB350 को 1,85,000 रुपई की शुरुवाती कीमत पर लौँच किया गया है और यह दोस्तों एक्शोरुम प्राइस है गुरुग ग्राम का जानकारी के लिए आपको बता देते हैं कि होंडा एचनेस CB350 को 30 सेप्टेंबर को सबसे पहले लौँच किया गया था और इसे होंडा बिग विंग डिलर्शिप के मादियम से बेचा जाएगा इसके वेरियंट के अगर बात की जाए दोस्तों तो नई होंडा एचनेस CB350 को दो वेरियंट में लौँच किया गया है इसमें आपको DLX और DLX Pro मिलेगा वहीं कंपनी ने इसके लिए बिते महिने से बुकिंग भी शुरू करती है और जिसके डिलेवरी 17 अक्टोबर से शुरू होगी वेरियंट के बेस पर दोस्तों कीमत की बात करें तो एचनेस CB350 DLX अगर आप लेते हैं तो इसकी कीमत 1,85,000 रुपए है और एचनेस CB350 DLX प्रो अगर आप लेते हैं दोस्तों तो इसकी कीमत है 1,90,000 रुपए रखी गई है तो दोस्तों इसके कंपिटिशन में कौन कौन से बाई का है वो हम आपको बता देता हूँ रोयल एंफिल्ड क्लासिक 350 और जावा को बड़ी टकर इससे मिलने वाली है दोस्तों नई होंडा एचनेस CB350 ने मिड साइज मोटर साइकल सेगमेंट में एंटरी की है तो जहां से पहले ही रोयल एंफिल्ड क्लासिक 350 जावा और बैनेली इंपिरियल 400 जो मौझूद है तो उनको एक कड़ी टकर मार्केट में मिलेगी बात करते हैं इसके ही इंजन और फीचर्स की तो नई एचनेस CB350 में आपको फुल एलेडी हैड लेंप, विंकर्स के साथ टेल लेंप, क्रोम प्लेटेड एक्जोस्ट और मिरर्स साथ में दोस्तो डिजिटल एनलोग इंस्ट्रूमेंट यहाँ मिलेगा और होंडा सेलेक्ट टॉर्क कंट्रोल यह सिस्टम इसके अंदर दिया गया है असिस्ट और स्लिपर क्लच, इंजन स्टार्ट स्टॉप स्विच और हैजर्ड स्विच जैसे मोडरन फीचर बाइक में आपको मिलेंगे इसके साथ ही HNES CB350DLX PRO में आपको होंडा स्मार्टफोन, वोइस कंट्रोल सिस्टम और ड्यूल होंड जैसे मोडरन फीचर देखने को मिलेंगे तो दोस्तो होंडा HNES CB350 में 20.8 BHP की पावर और 30 Nm टॉर्क आता है इसके साथ ही 348.36cc का इंजन आपको मिलेगा ये इंजन 4-Stroke OHC Air Cooled Single Slender होगा जो की 5-Speed Gearbox में आता है इसके ब्रेकिंग और विल की बात की जाए दोस्तों तो HNES CB350 में आपको Half Duplex Cradle Frame का यूज किया गया है जिसके फ्रंट में आपको Telescopic Suspension और Rear में आपको Twin Hydraulic Shock Absorption दिये गए है इस बाइक के फ्रंट में 19 इंच का अलॉई विल आपको मिलेगा जिसमें की 310 mm डिस्क और Rear में दोस्तों 18 इंच के अलॉई विल दिये गए है जो कि 240 mm के डिस्क दी गई है साथ ही आपको बता देता हूँ दोस्तो HNES CB350 बाइक के दोनों ही विरेंट में आपको Dual Channel ABS मिलेगा इसके Color Options की बात की जाए दोस्तों तो Honda HNES CB350 का DLX विरेंट में 3 Color आपको मिलेंगे तीन Mono Tone Color इसमें Options आपको मिलेंगे जिसमें की आपको Pearl Night Star, Matt Marshall Green और Red Metallic ये Color आपको मिलेंगे दूसरी और दोस्तों Motorcycle के DLX Pro variant अगर आप लेते हैं तो उसमें भी आपको तीन Dual Tone Color मिलेंगे जिसमें की आपको Pearl Night Star Black with Spear, Silver Metallic, Athletic Blue with Metallic with Spade और Mad Steel, Black Metallic with Matte Massage Gray ये Metallic Color आपको मिलेंगे तो दोस्तों Honda HNES CB350 बाइक भारत में लौंच हो गई है यह बाइक आपको कैसे लगी वो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताए इसके फीचर कैसे लगे साथ ही दोस्तों ओटो वे ट्रांस्पोर्ट सेक्टर से जुड़ी हर अपडेट के लिए मेरे चैनल ट्रांस्पोर्ट अड़ा को सब्सक्राइब कर ले आगे भी मैं ऐसी वीडियो लेके आता रहूँगा तो इस वीडियो को लाइक वे शेयर करना ना भूले त्रांस्पोर्ट अट्रांस्पोर्ट अड़ा